पैसा केवल आपके आसपास माहौल को अच्छा बना सकता है। यह भीतरी खुशी पैदा नहीं कर सकता है। दुनिया के दुखी लोग सोचते हैं कि वे दुखी इसलिए है कि भगवान ने ही कुछ गलती की है। जीवन ऐसा कुछ भी नहीं जो समस्या हो। हर चीज़ एक संभावना है। एक इंसान के भीतर जितनी संभावना है, उसके लिए एक सौ साल कुछ भी नहीं है। खुद को सुरक्षित करने के लिए जो आप दीवारें बनाते हैं, थोड़े समय बाद वे आपके लिए कैद बन जाती है। अगर आप चाहते हैं कि आपका शरीर और दिमाग अच्छे से काम करें, तो पहली चीज़ है कि आप अपने स्वभाव से आनंदमय बनें। आपका मन एक ऐसा साधन है, जो तभी सबसे अच्छा काम करता है जब इसमें स्पष्टता हो। हमने अपना ध्यान गोल की तरफ़ लगा रखा है। हमें प्रक्रिया पर ध्यान देना चाहिए, परिणाम अपने आप आएँगे। अगर आप प्यार और आनंद में है तो आपको स्वर्ग की कोई ज़रूरत नहीं है। आप जहाँ भी रहेंगे, वह स्वर्ग बन जाएगा। एक सच्चा दोस्त वह है जिसके अंदर यह बताने की हिम्मत है कि आपके अंदर कितनी कमियाँ हैं और आपसे बहुत प्यार करे। आप इस बात से डरते हैं कि कल मैंने जैसे सोचा था, वैसा नहीं हुआ तो क्या होगा। सफलता हमें तब मिलती है जब आप अपनी पूरी क्षमता का इस्तेमाल कर पाते हैं। हर कोई चेतन है, लेकिन सवाल यह है कि कितना प्रतिशत आप जगे हुए हैं। यह ब्रह्मांड उनके लिए अपनी दरवाजे खोलता है जो पर्याप्त ध्यान देते हैं। अगर आपकी जब बुद्धि असीमित है तो सब कुछ आपके पहुँच में होगा। हमें समाधान का हिस्सा बनना चाहिए, न कि समस्या का हिस्सा। स्पष्टता के बिना आत्मविश्वास बस एक आपदा की तरह है। टेक्नोलॉजी बुरी नहीं है, बस हम उसके गुलाम बन गए हैं। आपकी पसंद और नापसंद आपके बंधन की बुनियाद है। संतुलन के बिना तीव्रता आपको पागल बना देंगी। आपका जीवन एक सौ प्रतिशत वैसा नहीं होगा जैसा आप चाहते हैं और ऐसा होना भी नहीं चाहिए। अगर कोई और तय करता है कि आपके भीतर क्या होगा, तो क्या यह गुलामी नहीं है? यह गुलामी का सबसे बड़ा रूप है।
हम हर चीज़ को हम तर्क से नहीं जान सकते। कुछ चीज़ें तर्क से परे होती है। आपके मन में जो चल रहा है वह आपका सपना है। कम से कम ये सपना आपके अनुसार होना चाहिए। बुद्धि किसी भी चीज़ को तोड़कर समझने की कोशिश करती है। बुद्धि जीवन के केवल बाहरी चीज़ों को ही जान सकती है। ज़िंदगी में अगर कुछ ज़्यादा पाना चाहते हैं तो उम्मीद मत रखिए। उम्मीद में अपना समय बर्बाद मत कीजिए। जीवन में कुछ भी कीजिए, पूर्ण भागीदारी के साथ कीजिए। मनुष्य अपने इंसान होने की सीमाओं के बारे में बात करते हैं, न कि इंसान होने की संभावना के बारे में। जीवन में आप जो अंतिम चीज़ करेंगे वह है मृत्यु। तो क्या आप इसे शालीनता के साथ नहीं करेंगे? अगर आप अकेले हैं और आप दुखी हैं, इसका मतलब आप खराब संगत में हैं। अगर आपका ध्यान काफ़ी तेज है और आप कोई खास काम करना चाहे तो आपको सफलता ज़रूर मिलेंगी। ऊर्जावान होना और स्थिरता कायम रखना, अगर ये दो चीज़ें आप कर ले, बाकी चीज़ अपने आप हो जाएगा। अगर आप जीवन को हर दिन एक नए नज़रिए से देखें तो जीवन में हर दिन आपको एक नई संभावना दिखेगी। अगर आपको सड़क पार करनी हो तो आपको साफ़ दृष्टि की ज़रूरत होगी, न कि आत्मविश्वास की। यह सुपर ह्यूमन के बारे में नहीं है, बल्कि यह समझने के बारे में है कि मनुष्य होना ही सुपर है। आपके सुख और दुख भीतर से ही पैदा होता है, इसका कारण आपको भीतर ही ढूंढना होगा। अगर आपकी ऊर्जा एक खास तरह की है जो इंसान किसी काम को 24 घंटे में करता है, उसे आप 6 घंटे में कर सकते हैं। पसंद और नापसंद दोनों बंधन के कारण है। इसके कारण ही आप चीज़ों को वैसे नहीं देख पाते हैं जैसे वह है। आपके जीवन का सबसे मूल्यवान चीज़ खुद यह जीवन है। आप कहाँ रहते हैं, क्या खाते, क्या पहनते हैं, ये केवल ऊपरी चीज़ें हैं। जीवन हमेशा अपने चरम पर पहुँचने की कोशिश करता है। जीवन हमेशा उत्साह और आनंद से भरा होता है।
हम अपने अंदर क्रोध, नाराज़गी और जलन खुद पीते हैं और उम्मीद करते हैं कोई दूसरा मरेगा। ऐसा जीवन काम नहीं करता है। जो कुछ भी आपके भीतर हो रहा, चाहे वह खुशी हो या गम हो, किसी तय करना चाहिए, आपको या किसी और को। यदि आपका आनंद आसपास की घटनाओं पर निर्भर करता है तो आपके आनंद होने की संभावना काफ़ी कम है। इनर इंजीनियरिंग एक आंतरिक विज्ञान है। यह खुद के ऊपर काम करने का तरीका है। मन जब समतल दर्पण की तरह हो जाए, फिर हर चीज़ को आप उसके असली रूप में देखें पाएँगे। अपनी महत्वाकांक्षा के नाम पर अपनी इच्छाओं को मत बढ़ाइए, बल्कि अपनी योग्यता को बढ़ाइए। लोग तरह तरह के काम कर रहे हैं, लेकिन वे खुद के ऊपर काम नहीं कर रहे हैं, जो सबसे महत्वपूर्ण है। लीडर वह है जो आपको वहाँ लेकर जाता है, जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। आप केवल उसी चीज़ की इच्छा कर सकते हैं जिसे आप जानते हैं और जो संसार में उपलब्ध हो। हम जिस मिट्टी पर बैठे हैं, हमें विश्वास नहीं होता कि एक दिन हम इसी का हिस्सा बन जाएँगे। जीवन कोई समस्या नहीं है, यह एक प्रक्रिया है। सवाल यह है कि अपने खुद को इस प्रक्रिया के लिए तैयार किया है या नहीं। अगर आप पर्याप्त ध्यान दें तो ऐसा कुछ नहीं है जिसे आप नहीं जान सकते। अपने कितना शानदार जीवन जिया यही महत्वपूर्ण है। आपका जीवन आपका कर्म है, आपका जीवन आपने खुद बनाया है, कोई ऊपर बैठा आपको नियंत्रण नहीं कर रहा है। जैसे जैसे आप हर चीज़ स्वीकार कर लेते हैं, आप आज़ादी के ऊँचे स्तर पर पहुँचने लगते हैं। हमारे लक्ष्य हमारे नहीं है, ये दूसरों से उधार लिए गए हैं, जो भी ट्रेंड्स में होता है वही आपका लक्ष्य बन जाता है। अगर आपकी समझदारी आपके खिलाफ काम कर रही है तो आपके जीवन में तनाव और दुख पैदा होगा। याददाश्त एक अद्भुत संभावना है, लेकिन दूसरी ओर वह एक रुकावट और एक सीमा भी है।
अगर आप खुश नहीं हैं और अगर आप सोचते हैं दूसरे से आपको खुशी मिलेगी तो आप गलती में हैं। विचारों को इतना महत्व मत दीजिए। आप जीवित हैं इसलिए आप सोच सकते हैं, न कि आप सोच सकते हैं इसलिए जीवित है। संभावना और वास्तविकता के बीच एक दूरी है। इस बात को तय करने के लिए लोगों में न तो साहस है न दृढ़ निश्चय। नब्बे प्रतिशत लोग अपनी प्रतिभा को प्रकट नहीं पाते क्योंकि वे दूसरी चीज़ों के आगे हार मान लेते हैं और उन्हें महत्वपूर्ण बना लेते हैं। जब आप असफल होते हैं तब आप सोचते हैं भगवान की ऐसी मर्ज़ी है या आप भाग्य का दोष देते हैं। जीवन केवल भागीदारी से ही घटित होता है। भागीदारी का मतलब बिना भेदभाव के हर चीज़ का जवाब देना। अगर आप खुश है या दुखी है, उसके कारण आप खुद है। अगर आप कामयाब है या नाकामयाब है, दोनों के कारण आप खुद ही है। अगर आपके पास दिमाग और हिम्मत है तो दुनिया में बहुत सारे काम करने की संभावना है। कर्म का मतलब किस्मत के भरोसे रहना नहीं है, कर्म का मतलब है अपने किस्मत का मालिक खुद बनना।